नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि geristart tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, geristart tablet को कैसे लेना चाहिए और geristart tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि geristart tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। geristart एक ब्रांड नेम है। geristart tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन टेम्सुलोसिन 0.4 mg होता है। geristart tablet alpha blocker drug class की दवा है। geristart tablet का उपयोग पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर किया जाता है। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने को मेडिकल भाषा में बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया या बीपीएच भी कहते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने की वजह से बार-बार पेशाब के लिए जाना, पेशाब को थोड़ी देर भी न रोक पाना, रात को बार-बार पेशाब करने के लिए उठना, पेशाब की थैली को पूरी तरह से खाली न कर पाना, पेशाब की धार का कम होना, पेशाब करने में परेशानी या दर्द होना, पेशाब में खून आना, रुक रुक कर पेशाब आना और पेशाब करने के बाद भी बूंद बूंद पेशाब टपकना आदि लक्षण पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने की वजह से हो सकते हैं। पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा बढ़ने की वजह से पेशाब का आना पूरी तरह से बंद भी हो सकता है। उम्र बढ़ने के साथ पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ना एक सामान्य बात है और ज्यादा उम्र के व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने का जोखिम अधिक होता है। geristart tablet पुरुषों में प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मांसपेशियों को रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से पुरुषों को पेशाब करने में आसानी हो जाती है। geristart tablet प्रोस्टेट के साइज को कम नहीं करती है। geristart tablet केवल प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मांसपेशियों को रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से पुरुषों को पेशाब करने में आसानी हो जाती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि geristart tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। geristart tablet को खाना खाने के 30 मिनट बाद लेना रिकमेंडेड होता है। geristart tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर geristart tablet को दिन में केवल एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में geristart tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में geristart tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, चक्कर आना, सिर घूमने का आभास होना, सर्दी जुकाम होना, नाक का बंद होना, शरीर में कमजोरी होना, कमर में दर्द होना, छाती में दर्द होना, छाती में ज्यादा बलगम बनना, दस्त होना, गले में खराश या दर्द होना, उल्टी आने का मन होना, आंखों में धुंधलापन होना और नींद अधिक आना आदि साइड इफेक्ट्स geristart tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में geristart tablet की वजह से नींद न आने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा geristart tablet की वजह से सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और सेक्स के दौरान सीमन निकलने की मात्रा भी असामान्य हो सकती है। महिलाओं के लिए geristart tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए महिलाओं को geristart tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका geristart tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।